हे ओठाकूज बट्स आप वेलकम टू अबर चैनल में इस्ट एंडियन ओठाकूज तो आदम रिविए करने वाने हैं अपारे रैनमेन एनिमे का लिए वीडियों से पर अगर अपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब करें और साथ इपाल विदिए गंटी आइकन को भी दबाते क्या हम एनिमे से रिलिटरी वीडियो लाते रहते हैं तो देखने हैं क्या खास इस आपको यह देखना भी चाहिए जाते हैं तो चलिए शुरू करते हैं अपारे रैनमेन इस्टूडियो प्रोग्राइसिव एनिमेशन वर्क शॉट में पिये वर्क्स का प्रडूइस किया हुआ ओरिजिनल एनिमे है जिसके तीन एपिसोड्स रिलिस होने के बाद बाकी के एपिसोड्स पो कोरोना वाइरस के चलते डिले कर दिया गए हैं और ना तो यह एनौंच किया गया है कि एनिमे में टुटल एपिसोड्स कितने होने वाले हैं और ना ही यह कि बाकी आएके एपिसोड्स कब से एर होना शुरू होंगे एनिमे को डारेक्ट किया है मासा काजू, हर्शी मोटो ने जोनों ने इससे पहले 3-4 एनिमे शोज और क्रियन सेंच्छान की मिवी को भी डारेक्ट किया है जिसमें तारी तारी एनिमे और सो लिटर नॉट एनिमे थोड़े बहुत लोगों को पसंद आए है एनिमे का लाइसेंस वनिमेशन के पास है जो आगे चलके एनिमे की इंग्लीज डविंग को भी प्रडूस करेगा एनिमे का प्लॉट सेयाटर लेट 19th सेंचरी के एराउं जहां अपारे सोरानो जो की सेकंड सन है एक रिस्पेक्टेट मर्चन फैमली का और एक जोशिला इनिमेंटर है जिसके इंवेंट के वोगों को परिशानी होती है जिसके जलते लॉट को राड़ कासा में इशी की जो एक समुराय है और वाइस से मैन है उसे अपारे के उपर नज़र रखने के लिए बोलता है लेकिन होता कुछ ऐसा है कि अपारे सब को छोड़ कर अपनी बनाई हुई बोट पर एडवेंचर के लिए निकल रहा होता है कि तब भी कोसा में उसे रोकने की कोशिश करता है लाश्ट में वो दोनुही समुर्दर में फस जाते हैं फिर कुछ दिन बाद वहां से एक अमेरिकन इस्टिम्ट सिप गज़र रही होती है जो उने बचाती है जिसके बाद वो लॉस एंजलेस में जाते हैं जहां शिप का कैप्टन उन्हें इस्टोर हाउस में रहने की जगा देता है लॉस एंजलेस में फसने के बाद जहां उनके पास पैसे नहीं होते और कोई भी उन्हें जॉब देने के लिए तैयार भी नहीं होता जिसके बाद आपारे डिसाइड करता है कि वो ट्रांस एमेरिकन वाइल्ड इस्वे अंडर करेगा जिसमें कोसामे भी उसका साथ देगा क्योंकि रेस की प्राइस मनी जीत कर वो जपान वाफ़ जा सकता है फिर कि आपारे रेस के लिए अपनी कार बनाने में लग जाता है जिसमें कोसामे के समुराय होने का पाइदा और उठाकर वो पैसे कमाते हैं लेकिन अपने एम को अचीव करने के लिए उन्हें किस-किस खत्री का सामना करना पड़ेगा या फिर किन-किन के रूप में खत्री उनके पास आएंगे यह देखने लायक होगा अनि को प्रडूस किया है पिए वर्क्स श्टूडियो ने इसने एंजल बीट्स अनिमे अनायतर अनिमे डासेंट्रिक फैमली अनिमे सीरीज को भी प्रडूस किया है जिसके चलते हम अनिमे से अच्छे अनिमेशन की उमीद रख सकते हैं इसमें यह कुछ हद तक खराबी उतरता है पर सीजिया अनिमे का वेक पॉइंट हो सकते हैं साथ ही कुछ कार्स के डिजाइन भी फणी से लगते हैं हाला कि यह अभी नई सेंचुरी की शुरुआत है आगे चलके कार्स के डिजाइन भी शायर अच्छे हो जाएंगे अवरॉल अनिमे का अनिमेशन अच्छा है अनिमे का कैरेक्टर डेवलेमेंट भी अच्छा लग रहा है सिर्फ तीन ही एपिसोड में बागी के इंपोर्टन कैरेक्टर को अच्छी तरह से इंट्रीउस कराया गया है साथ-साथ अच्छा खासा स्क्रीन टाइम भी मिला है बागी इंपोर्टन कैरेक्टर में हमें सबसे पहले इंट्रो कराया जाता है जिंग शैलेंज से जो एक आटो रेसिंग टीम की कोर गल है जिसका मतलब होता है कामकाजी लड़की लेकिन उसका सपना है एक रेसर बने का पर यहां स्टोरी सेट पुराने जमाने में जहां रड़कियों को छूट कमी मिल दिया करती थी इसलिए उसे भी लड़की होने के कारण मना कर जाता है हालागी हमें सुरू में ही जिंग को रेस करते हुए दिखाय जाता है लेकिन देखना है कि रेसर बनेगी कैसे फिर आता है होटो टो जो एक आदमे को डून रहा होता है जिसकी गर्दन में टाटू बना हुआ है जिसके चलते हैं वो बहुत लोगों से पूछते हुए मार भी खाता है जहां कोसा में और अपारे के कारण वो बच जाता है फिर उन्हें जॉइन कर लेता है फिर आता है डेलन जो टॉप डेसर है साथ ही किसी 1003 का मेंबर भी है जो होटो टो को बचाता है फिर आता है अल लेउन जो वैल्दी एरोपियन फैमिली से ब्लॉग करता है इनकी खुद की ओटो कंपनी है बेन डबलू करके और वो भी ट्रांस अमेरिकन वाइल डेस जीदना चाता है ताकि वो अपनी फैमिली को प्रूफ कर सके कि वो बी एन डबलू कंपनी चलाने के लिए अपने प्रेदर्स से ज़्यादा बहतर है फिरात ही है सोफिय टेलर जो एल्ड की परसनल असिस्टेंट है जिसकी मतर एल्ड की बेवी सिटर थी और सभी वोईस एक्टर्स की वोईस एक्टनिंग भी अच्छी है खासकर अपारे की जिसको वोईस दी है नाट्सु की हानाई ने जोनों ने टोक्यो गूल में कैन काने को भी आवाज दी थी एनिमी का ओपनिंग सौंग एवरेज है तो वहीं एनिंग सौंग कुछ खास नहीं है बात रहे बेग्डाउंड मुजिक की तो वह भी ठीक ठाक है एनिमी की स्टोरी तो अभी ठीक ठाक ही लग रही है जिसमें सबसे अच्छे मोमेंट मुझे लगा जब एल और एपारे की रेस होती है बागी यानिमे आपको बोर भी नहीं करता है मतलब मुझे नहीं लगा कि मैं बोर हो रहा हूं लाश्ट मुझे मैं आपको अपने कंकुलिजन के साब से यहीं बोलूँगा कि यानिमी देखने लाइक को लग रहा है साथ ही यानिमे में रेस एक बड़ा फैक्टर है जो आप अपने आप में इसे अलग बनाता है तो आपको एनिमे को एक ट्राय तो देना ही चाहिए वैसे भी अभी तीन ही एपिसोट रिलेज हुए है यह देखकर आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको आगे इसे कंटीनियर करना है या नहीं तो आज के लिए बस इतने है अगर आपक कर सकते हैं